हेलो एवरीवन, नमस्ते। मैं हूं Dr Kumari Priya and once again welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे ये नारियल के मोदक। ये 10 मिनट में ही बन करके रेडी हो जाते हैं और इसमें हम बस चार इंग्रेडिएंट का ही यूज़ करेंगे। इसे बनाना बहुत ही इजी है, तो चलिए जल्दी से बनाते हैं इस मोदक की रेसिपी को। वीडियो पसंद आने पर आप सभी से अनुरोध है कि लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अगर नए हैं मेरे चैनल पर और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, जो एकदम फ्री है। नारियल के मोदक बनाने के लिए सबसे पहले तो हम एक कढ़ाई या पैन जो भी आपको लेना है ले लीजिए। उसमें लेंगे छोटे चम्मच से एक चम्मच देसी घी और घी को इस तरह से स्पैचुला से पूरे पैन में फैला लेंगे ताकि इसमें जो हम नारियल डालेंगे तो वो नीचे से चिपके ना। तो पूरे घी को पैन में फैला लेने के बाद इसमें हम डालेंगे डेसिकेटेड कोकोनट। तो मैंने लिया है दो कप के करीब डेसिकेटेड कोकोनट, यानी कि नारियल का बुरादा या भुस्सी जो भी आपके यहाँ बोलते हैं वही मैं इसमें डाल रही हूँ। तो दो कप के करीब इसमें मैं डाल रही हूँ। वजन के हिसाब से बोलूँ तो 250 ग्राम के करीब ये यानी कि एक पाव है। लेकिन इसकी जगह पे अगर आपको फ्रेश कोकोनट का मोदक बनाना है तो आप फ्रेश कोकोनट भी ले सकते हैं दो कप के करीब। लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा कि कोकोनट को आप एकदम बारीक कद्दूकस करके ही लीजिएगा, क्योंकि बारीक कोकोनट के मोदक बहुत अच्छे बनेंगे। अब इसे हम चार से पाँच मिनट के लिए रोस्ट करेंगे और गैस के फ्लेम को आप लो पे ही रखिएगा। ये देखिए चार से पाँच मिनट के बाद हमारे कोकोनट अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। तो बस इसे हमें इसी स्टेज तक रोस्ट करना है। अब गैस के फ्लेम को हम कर देंगे बंद और इसी टाइम में इसमें हम ऐड करेंगे कंडेंस्ड मिल्क। ये देखिए ये 400 ग्राम के करीब कंडेंस्ड मिल्क है, तो आधा मैंने इसमें यूज़ किया हुआ है पहले से ही। तो बस अभी इसमें 200 ग्राम के करीब कंडेंस्ड मिल्क बचा हुआ है। तो बस इसमें हमें 200 ग्राम ही कंडेंस्ड मिल्क का यूज़ करना है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप इसमें कंडेंस्ड मिल्क को हल्का ज़्यादा भी डाल सकते हैं। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कंडेंस्ड मिल्क को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए ये अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अगर आपको ये कंडेंस्ड मिल्क डाल करके नहीं बनाना है तो आप इसमें आधा कप चीनी या गुड़ का पाउडर भी डाल करके इसे बना सकते हैं। उसमें भी ये मोदक बहुत अच्छे बन करके रेडी होंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद गैस को हम ऑन कर लेंगे और गैस के फ्लेम को अभी हम लो पे ही रखेंगे। कभी भी इसको हमें मीडियम या हाई पे फ्राई नहीं करना है, नहीं तो नारियल नीचे से जलने लग जाएंगे और इसका ज़्यादा कलर चेंज भी हमें नहीं करना है। अगर इसका ज़्यादा कलर चेंज हो गया तो फिर ये देखने में भी अच्छे नहीं लगेंगे। तो इसे फिर से एक बार मिक्स कर लेने के बाद इसमें हम डालेंगे हाफ कप मिल्क यानी कि दूध। तो दूध डाल करके इसे हम अब तीन से चार मिनट के लिए फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इस स्टेज पे सिर्फ कंडेंस्ड मिल्क डाल के भी ये मोदक बना सकते हैं, लेकिन दूध डालने पे इसका स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। आप एक बार इसे इस तरह से बना करके ट्राई कीजिए। तो इसमें हम ज़्यादा दूध भी नहीं डाल देंगे, बस दो कप कोकोनट में हाफ कप ही हम दूध डालेंगे। तो अभी देख रहे हैं ये हल्का सा फ्राई हो चुका है, तो बस एक से दो मिनट और इसे हम फ्राई करेंगे। अब ये अच्छे से फ्राई हो चुका है, बस इससे ज़्यादा हमें इसे फ्राई नहीं करना है। ये देखिए एक साथ करने पे ये आपस में चिपक रहा है, तो बस समझ जाइएगा कि ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। तो ये देखिए बस इसी स्टेज तक हमें इसे फ्राई करना है। अब गैस के फ्लेम को हम कर देते हैं बंद और गैस के फ्लेम को बंद करने के बाद भी इसे हम बस आधे मिनट के लिए चलाएंगे इसका टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए, ताकि ये नीचे से लाल ना हो और इसका कलर इसी तरह से रहे। फिर इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होने के बाद इसका हम मोदक बनाएंगे।
ये देखिए, ये अच्छे से ठंडा हो चुका है। आप चाहें तो इसे हल्का सा गर्म में भी बना सकते हैं, लेकिन अगर ये पूरे तरह से ठंडा हो जाएगा तब भी इसका बहुत अच्छी तरह से modak बनेगा। अब modak बनाने वाला एक मोल्ड यानी कि सांचा ले लेंगे और उसको बंद करके उसके पीछे हम सारे डेसिकेटेड कोकोनट को अच्छी तरह से भर देंगे, जितना इसमें एक बार में अटेगा, और इसे इस तरह से दबा दबा के प्रेस करके अच्छे से हमें इसमें भर देना है। मैं आपको मोल्ड में दो तरह से modak बनाना बताऊंगी। एक तो इस तरह से पीछे से बंद करके भरेंगे और एक और तरह से मैं आपको बनाना बताऊंगी। तो इस तरह से भर करके और फिर इसे आराम से हम खोल लेंगे। तो इसे खोलने के बाद नीचे से हल्का सा हमें प्रेस करना है ताकि इसका ऊपर का टूटे ना और एकदम अच्छे से modak बन करके निकले। ये देखिए, एकदम अच्छे से modak बन करके रेडी हो चुका है। तो इसके साइड में जो रहता है तो उसे इस तरह से हाथों से हल्का हल्का हम प्रेस कर देंगे और हमारा एकदम परफेक्ट modak बन करके रेडी हो चुका है नारियल का। अब इसे मैं एक प्लेट में रख देती हूँ। Modak को प्लेट में रख देने के बाद इस प्लेट को साइड में रख करके मैं आपको एक तरह से और modak को स्टफ़ करना बताती हूँ। तो ये देखिए, ये तीन तरफ से खुलने वाला है, तो इसमें इसका यूज़ नहीं करेंगे हम, यही दो तरफ से खुलने वाला ही मोल्ड का यूज़ करेंगे। इस बार हम मोल्ड को बंद नहीं करेंगे, खुला ही रहने देंगे और इसके दोनों तरफ अच्छे से इसको स्टफ़ कर देंगे, यानी कि भर देंगे। तो दोनों तरफ नारियल को अच्छे से भर देने के बाद फिर इसको हम बंद कर देंगे। इसको आप हल्का सा अच्छे से प्रेस करके बंद करिएगा। तो इसे अच्छे से बंद कर देने के बाद साइड से इसे अच्छे से इसी तरह से दबा देंगे, नीचे से भी इसको हल्का सा प्रेस कर देना है और फिर इसे एकदम आराम से हम खोलेंगे। और इसे खोलने के बाद हल्का सा नीचे से प्रेस करके इसे निकालिएगा। तो अगर इस तरह से आप मोल्ड में स्टफ़ करके modak को बनाएंगे तो कभी-कभी बीच से modak टूटने लग जाते हैं। तो मैंने जो आपको पहले तरीका बताया है उसी तरीका से आप modak बनाएंगे तो आपका सारा modak एकदम परफेक्ट बनेगा।
तो ये देखिए सारे मोदक एक प्लेट में नहीं अटे, तो मैंने आधा मोदक ही एक प्लेट में रख करके मैं इसका वीडियो बना करके आपको दिखा रही हूँ। एकदम परफेक्ट हमारे सारे मोदक बन करके रेडी हो चुके हैं। तो ये रेसिपी आप सभी को कैसी लगी कमेंट करके कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और ज़रा से भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। और अगर नए हैं मेरे चैनल पर और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, जो एकदम फ्री है। और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आप सभी को मेरे आने वाले हर वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों आपने देख ही लिया कि ये modak बस 10 मिनट में ही बन करके रेडी हो जाते हैं। ये रेसिपी आप अपने वेट लॉस में भी खा सकते हैं। Thank you for watching my video friends. मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.